विवादित राफेल सौदे में ताजा खुलासा रक्षा विशेसर ग्याजेश शुकला ने बिजनेस इसंडरेट में लिखे अपने स्थम में किया है फ्रेंच कमपनी दसौड के साथ 2016 में मोधी सरकार ने 36 लडाकू विमानों के लिए जो समझाउता किया था उसकी लागत 2012 में दसौड द्वारा 156 विमानों के लिए दे गए प्रस्ताव से 40 पिसदी जादा है 2016 में इंडिये सरकार ने 26 राफिल विमानों के लिए 7.8 विलियन योरो में किये गई सौड के हिसाब से प्रतेग राफिल पर 217 विलियन यूरो खर्च होंगे जबकि पहले वाले सौधे के तहट प्रतिय विमान पर 155 मिलियन यूरो खर्श होने थे अजे शुकला में साफ लिखा है कि पहले वाले सौधे में भी जिन विवानों को खरीडा जाना था वे भी उन सारी विशेस्ताओं से लैस थे जो नए सौधे वाले विवान में है इस नए खुलासे से एक बार फिर मोधी सरकार द्वारा किये राफिल सौधे पर कई सवाल खड़े होते है सवाल ये है कि आखिर क्यों 40 फीसदी बड़े दामों पर यह सौधा किया गया सवाल ये भी है कि किसे फायदा पहुँचाने के लिए इस सौधे को किया गया और सरकार पिछले कुछ महीनों से क्या छिपाने की कोशित में तच्चों को गलत तरीके से पेश कर रही है